नमस्कार दोस्तों जे मातारानी की दोस्तों आज की हमारे इस वीडियो में हम आपके लिए भगवान भोले नात की और सनी दिव महराज की एक रोचक कहानी लेकर आएं दोस्तों सनी देव को न्याय का देवता माना जाता है अपने जीवन काल में परते वेक्ति को सनी देव की ब्रक डस्टि का सामना करना पड़ता है नाव गरो में सनी देव सबसे धीरे चन्ने वाले गरह होते हैं और ये सबी राशियों का भर्मन करने में 30 वर्ष का समय लगाते हैं मनुसे, देवता, दानव, डिसी मुनी सबको इनकी वक्र डश्टी का सामना करना ही पड़ता है यहां तक कि दोस्तों एक बार भगवान संकर को भी इनकी वक्र डश्टी का सामना करना पड़ा था एक कथा के अनुसार एक बार सनी देव भगवान संकर की घर केलास परवत पर पहुश्चे और सनी देव ने भोले बाबा को परणाम किया घववान संकर जी बोले बोलो सनी देव केसे आना हुआ तब सनी देव बोले परभू समय की चकर के अनुसार कल मेरी वक्र दस्टी आप पर पढ़ने वाली है अर्थार कल में आपकी रासी में भर्मन कर डूंगा सनी देव की बात सुनकर भूले नात हेरां दुए और पूछा सनी तुम कब तक मेरी रासी पर रहोगे तब सनी देव बोले परभू सवा पहर मेरी दस्टी आप पर होगी ऐसा कहकर सनी देव भूले नात को परणाम करके चले जाते हैं अब महा देव सोचने लगी मुझे सनी की वक्र डस्टी से बचना होगा अगर मुझ पर सनी की वक्र डस्टी पड़ी तो देव क्या आप सोचेंगे महा देव ने एक योजना बनाएगी कल सनी के आने से पहले ही वह केलाज छोड़कर मित्यों लोग चले जाएंगे और कुछ ऐसा ही करेंगे की सनी की वक्र डस्टी से वह बच जाएं अगले ही दिन भग्वान भोले नाथ मित्यों लोग में पहुंचे और एक हाती का रूप धर लिया हाती के रूप में महा देव को सारा दिन रहना पड़ा इदर उदर बठकते उन्होंने जब एक नगर में परवेस किया तब वहां के लोग घबड़ा गए उन्हें भागने लगे हाती के रूप में ही उन्हें जल और भोजन गयान करना पड़ा सारा दिन भी जाने पर महा देव ने सोचा चलो अब पूरा दिन बीत गया है अब मैं सनी की वर्फिंड़ेस्टी से बच गया अब तो मैं केलास परवट में लोटता हूँ ऐसा सोच कर महा देव ने हाती का रूप त्यागा और केलास परवट को लोटाए केलास परवट को पौंचते ही महा देव ने देखा कि सनी देव तो पहले से ही वहां मोजूद है उन्होंने महादेव को देखते ही परणाम किया उन्हें देखकर भोले नाथ मुस्कुराए और बोले देखा सनी में तुम्हारी वर्क डस्टी से बच गया हूँ तुम अपनी वर्क डस्टी मुझ पर नहीं डाल पाए महादेव की बात सुनकर सनी देव बोले ही परणू मेरी वर्क डस्टी से ना देव बच सके हैं ना ही मानों बच सके हैं और ना ही आप बच पाए हैं महादेव ने हेरान होकर पूछा वह के से तो सनी देव बोले परबू यह है मेरी वर्क डस्टी का ही तो परवाव था कि आपको अपना वास्तिव सवरूप त्याव कर हाती की योनी में जाना पड़ा इदर उदर भटगना पड़ा पसु योनी में ही जल गहन करना पड़ा अपना लिवास इस्तान छोड़ कर केलास छोड़ कर जाना पड़ा जब मेरी ड्रस्टी आप पर पड़ी उसी पर आप उसके पात्र बन गए यह सुन महादेव जी मुस्कुराए और सनी देव को गले लगा लिया और बोले सनी तुम सही हो मेरे सिस्से कहलाने के योगे हो साती यह वर्दान भी दिया की नव गरों में तुमारा गरह सर्वसेश इस्तान पत होगा जीवन में सबी काम करने वाला तुम से कभी भैवित नहीं होगा और जल में कमल के समाज सुरक्षित रहेगा इस परकार सनी देव की द्रश्टी का सामना सब को करना पड़ता है लेकिन जो धरम के अनुकुल आचरन करता है दया, सदभावना, प्रेम और सुविचात रखता है वह जीवन में सबी द्सुख प्राप्त करता है जो वेक्ति सनीवार को पीपल के पेड में जल चड़ाता ह काले वस्तुओं का दान करता है गायत्री मंत का जाप करता है पसुपक्सियों को अन और जल देता है चीटियों को आटा खिलाता है और सनी चालिस सब पड़ता है और सनी देव की कथा सुनता है उस पर सनी देव माराज की करपा सदेव बनी रेती हैं सनी देव माराज उनकी सबी मनो कामनाई पूरी करते हैं तो बोलो सनी देव माराज और भोले बाबा की जे हो तो दोस्तों कैसा लगा आपको ये वीडियो आप में कमेंट बोक्स में बताईए तथा अपने दोस्तों रिष्टिदारों को इसे ज़्यादा से ज़्यादा सेर करिए और हाँ दोस्तों अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि मेरे एसी ही वीडियो आपको जल्दी मिल सके धन्यवाद